2024 के लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है और इसी के साथ देश भर में आचार संहिता लागू हो गई है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये आखिर ये आचार संहिता क्या है, इसके नियम क्या हैं, चुनाव में इसका मतलब क्या है, ये कब से लेकर कब तक लागू रहती है, इसकी शुरुआत कब से हुई, किस राज्य से शुरुआत की गई, क्या यह पूरे भारत में लागू रहेगी या सिर्फ किसी राज्य में या किसी स्थान विशेष पर लागू रहेगी, ये क्या यह एक वैधानिक कानून है, इन सारी बातों की हम लोग आज चर्चा करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि आचार संहिता क्या है। चुनाव आयोग के द्वारा स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के लिए कुछ नियम कानून और दिशा निर्देश जारी किए जाते हैं, उसे ही हम आचार संहिता कहते हैं। इसके तहत सभी राजनीतिक दलों और उनके उम्मीदवारों को चुनाव के चुनाव प्रचार के दौरान और मतदान के दौरान कैसा व्यवहार करना है, कैसा आचरण करना है, ये सब बताया जाता है। अब हम जानते हैं कि ये कब से कब तक लागू रहेगा। अगर हम आचार संहिता की बात करते हैं तो जिस दिन चुनाव की तारीखों की घोषणा की जाती है उस दिन से लेकर और चुनाव के नतीजे आने तक ये लागू रहती है। अगर हम बात करते हैं 2024 के चुनाव की, तो अभी 16 मार्च को ही चुनाव आयोग की तरफ से तारीखों का ऐलान किया गया है, तो 16 मार्च से ये लागू हो गई है पूरे भारत में। और कब तक लागू रहेगी, चुनाव आयोग ने बताया कि 4 जून को चुनाव का नतीजा आएगा। यानी इस बार की अगर बात करेंगे तो आचार संहिता 16 मार्च से लेकर 4 जून तक पूरे भारत में लागू रहेगी। अब हम जानेंगे कि क्या ये पूरे भारत में लागू रहती है हमेशा या फिर किसी राज्य में रहती है। अगर बात करते हैं लोकसभा चुनाव की, जैसे अभी लोकसभा का चुनाव है तो लोकसभा के चुनाव के दौरान आचार संहिता पूरे भारत में लागू रहती है। लेकिन अगर चुनाव किसी राज्य की विधानसभा का है तो उसी राज्य में आचार संहिता लागू रहेगी जिस राज्य की विधानसभा का चुनाव है। मान लीजिए उत्तर प्रदेश में लोक राज्य विधानसभा चुनाव है तो आचार संहिता सिर्फ उत्तर प्रदेश में लागू होगी, ना कि किसी और राज्य में। फिर हम जानते हैं कि ये कब से इसकी शुरुआत हुई। अगर हम शुरुआत की बात करेंगे तो केरल भारत का पहला ऐसा राज्य था जहां पर आचार संहिता की शुरुआत की गई। 1960 में केरल राज्य में इसकी शुरुआत की गई और बाद में 1967 में पूरे भारत में ही इसको लागू कर दिया गया। अब हम जानते हैं इसके नियम क्या हैं, यानी आचार संहिता लागू होने के बाद किन किन नियमों का पालन करना पड़ता है सभी राजनीतिक दलों को। सबसे पहला है कि सरकारी गाड़ी, सरकारी विमान या बंगले का प्रयोग किसी भी चुनाव प्रचार के लिए नहीं किया जा सकता। आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी सरकारी घोषणा, लोकार्पण, शिलान्यास या भूमि पूजन ऐसी कोई भी चीजें नहीं की जा सकती हैं। सरकार की उपलब्धियों वाले जितने भी होर्डिंग लगे होंगे, जितने भी पोस्टर विज्ञापन लगे होते हैं, उन सबको हटा दिया जाता है। जो भी व्यक्ति चुनाव प्रचार में लगा हुआ है उसको अपना वैज या पहचान पत्र दिखाना अनिवार्य होता है। आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी राजनीतिक दल किसी भी व्यक्ति को, किसी भी संस्था या कंपनी को एक दिन में दस हजार से ज्यादा का नगद भुगतान नहीं कर सकता है। कुछ और बातें हैं इसमें जो आचार संहिता में बताई गई है कि कोई भी व्यक्ति जाति, धर्म या भाषा के आधार पर ऐसा कोई भी बयानबाजी नहीं करेगा जिससे समाज के अंदर मतभेद पैदा हो, समाज के अंदर किसी भी तरह का तनाव पैदा हो।
मतदान केंद्र के 100 मीटर के दायरे तक चुनाव प्रचार नहीं किया जा सकता है। मतदान के दिन शराब का वितरण नहीं किया जा सकता है। मतदाताओं को किसी भी तरह से डराना, धमकाना या उनसे रिश्वत, उनको रिश्वत देना वर्जित माना जाएगा। किसी भी मतदाता को मतदान केंद्र तक लाना या ले जाना दोनों वर्जित होंगे। कैसे? मान लीजिए किसी भी पार्टी का कोई भी पार्टी है और वो ये व्यवस्था कर दे कि आपके लिए हमने गाड़ी की व्यवस्था की हुई है, आप इस गाड़ी में बैठ के जाएं, वोट डाल के इसी गाड़ी में बैठ के वापस आ जाएं, तो ये इन सब पर भी पाबंदी रहेगी। मतदान के चौबीस अड़तालीस घंटे पहले तक किसी भी तरह की सार्वजनिक सभा नहीं की जा सकती है। मतदान केंद्र पर किसी भी पार्टी के द्वारा किसी भी तरह का पोस्टर, वहाँ किसी भी तरह का झंडा या चुनाव चिन्ह लगाना वर्जित रहेगा, यानी नहीं लगाया जा सकता है। किसी भी पार्टी को अगर जुलूस निकालना है तो उसकी परमिशन पहले वहाँ की स्थानीय पुलिस से लेनी पड़ेगी। जुलूस कितने बजे से शुरू होगा, कितने बजे खत्म होगा, किस स्थान से शुरू होगा, किस जगह पे जाके खत्म होगा, ये सारी जानकारी भी स्थानीय पुलिस को देनी होगी। किसी भी तरह के सरकारी कोई भी सार्वजनिक स्थल की या लाउड स्पीकर का प्रयोग करने के लिए भी अनुमति लेनी पड़ेगी वहाँ की स्थानीय पुलिस से। किसी भी व्यक्ति के, किसी भी उम्मीदवार के निजी जीवन पर किसी भी तरह की टिप्पणी नहीं की जा सकती है। आचार संहिता कोई वैधानिक दस्तावेज नहीं है, यानी यह संसद के द्वारा बनाया गया कानून नहीं है, लेकिन फिर भी इसके तहत किए गए कई कार्यों को आईपीसी की धाराएं और जनप्रतिनिधि कानून उन्नीस सौ इक्यावन के तहत चुनावी अपराध या भ्रष्ट आचरण की कैटेगरी में माना जाता है और उसके लिए सजा का भी प्रावधान किया गया है। हालांकि हम लोग देखते हैं कि जितने भी नियम बताए गए हैं, इन नियमों की एकदम धज्जियां उड़ाई जाती हैं। अगर हमारा चुनाव आयोग सख्ती से काम करे तो इन चीज़ों को लागू करवाया जा सकता है। जो भी उम्मीदवार, जो भी पार्टी ऐसे नियमों का उल्लंघन करती हुई पाई जाती है तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, उसके चुनाव प्रचार पर रोक रोक लगाई जा सकती है, उसके चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। आपके कोई भी सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियो में। जय हिंद।